Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ घर में सुख समृद्धि लाने के लिए हमें कौन से वास्तु के टिप्स अपनाने चाहिए। ऐसी मान्यताएँ हैं कि अगर वास्तु के नियमों का सही ढंग से पालन किया जाए तो मनुष्य की हर इच्छा को जरूर पूरा किया जा सकता है। वास्तुशास्त्र में कुछ उपाय बताए जाते हैं जिनको जीवन में अपनाने से धन की प्राप्ति के साथ जीवन में हमेशा सुख समृद्धि और संपन्नता आती है। हमारा घर वह जगह है जहाँ हम अपना अधिकतम समय उन चीज़ों को करने में बिताना पसंद करते हैं जिनसे हम प्यार करते हैं। हम अपने घरों में सकारात्मकता के साथ साथ शांति और समृद्धि की कामना भी करते हैं। इस प्रकार घर के लिए वास्तु की दिशा एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यह समग्र सकारात्मक संबंधों को जोड़ने में मदद करता है। घर के लिए वास्तु हमेशा घर में अच्छी ऊर्जा लाने पर केंद्रित होता है। ज्योतिष के अनुसार वास्तु का संबंध सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरह की ऊर्जाओं से होता है। जिन घरों में जो चीज़ें वास्तु के अनुसार होती हैं वहाँ पर सदैव सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है। वहीं जिन घरों में चीज़ें वास्तु के अनुरूप नहीं होती वहाँ पर नकारात्मक ऊर्जाओं का बोलबाला रहता है। व्यक्ति के आसपास नकारात्मक ऊर्जा होने पर कई तरह की मानसिक और आर्थिक परेशानियों से गुजरना पड़ता है। वास्तुशास्त्र एक ऐसा विज्ञान है जिसमें घर और प्रतिष्ठानों की दिशाओं से आने वाली ऊर्जाओं के बीच में संतुलित स्थापित करने की कोशिश की जाती है। तो चलिए जानते हैं घर में सुख समृद्धि के लिए हमें कौन से वास्तु के टिप्स अपनाने चाहिए। सबसे पहले जानते हैं वास्तु के अनुसार घर कैसा होना चाहिए। वास्तु अनुसार घर के आगे और पीछे आंगन होना चाहिए। खुद की भूमि और खुद की ही छत हो। चंद्र और गुरु से युक्त वृक्ष या पौधे हों। घर के अंदर भी वास्तु अनुसार ही वस्तुएं एकत्रित की गई हों। कोई भी वस्तु अनावश्यक न हो। द्वार को देहरी सुंदर और सजावटी हो। दरवाज़ा और खिड़कियां दो पुड़ वाली हों। उचित हवा और प्रकाश से सुगम रास्ते हों। अब जानते हैं घर में प्रवेश के लिए वास्तु की दिशा कौन सी है। नए घर के लिए vastu tips के अनुसार घर का मुख्य द्वार न केवल परिवार का प्रवेश बिंदु है बल्कि ऊर्जा और जीवंतता के लिए भी है। आपके घर का मुख्य प्रवेश द्वार उत्तर पूर्व या उत्तर पूर्व दिशा में होना चाहिए। इसे इस तरह से बनाया जाना चाहिए, जब आप बाहर निकलें तो आपका मुख उत्तर पूर्व या उत्तर पूर्व दिशा की ओर हो। घर खरीदने या बनाने से पहले सुनिश्चित करें कि योजना इन विशेष दिशाओं पर केंद्रित हो।
लिविंग रूम के लिए vastu tips. किसी भी घर में लिविंग रूम का सबसे सक्रिय क्षेत्र होता है और जब वे प्रवेश करते हैं तो मेहमानों पर पहली छाप छोड़ते हैं। लिविंग रूम अव्यवस्था मुक्त होना चाहिए। आपके नए घर का सामने या लिविंग रूम पूर्व, उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में स्थित होना चाहिए। इसके अलावा उस कमरे में फर्नीचर पश्चिम या दक्षिण पश्चिम दिशा में रखा जाना चाहिए। ऐसा करने से यह सुनिश्चित हो जाएगा कि आपके घर में कोई वास्तु दोष नहीं है। बेडरूम के लिए vastu tips. अच्छे स्वास्थ्य और समृद्ध संबंधों के को बनाए रखने के लिए शयन कक्ष दक्षिण पश्चिम दिशा में होना चाहिए। उत्तर पूर्व दिशा स्वास्थ्य समस्याओं का कारण बनती है, जबकि दक्षिण पूर्व दिशा में शयन कक्ष जोड़ों के बीच झगड़े और झगड़े का कारण बन सकता है। इसके अलावा बिस्तर को कमरे के दक्षिण पश्चिम कोने में रखा जाना चाहिए, जिसका सिर पश्चिम की ओर हो। रसोई घर के लिए vastu tips. सरल वास्तु के अनुसार रसोई घर के दक्षिण पूर्व दिशा में बनानी चाहिए। किचन बनाते समय घर के उत्तर या उत्तर पूर्व या दक्षिण पश्चिम से बचना चाहिए। रसोई में उपकरण भी दक्षिण पूर्व दिशा में होने चाहिए। बच्चों के कमरे या ध्यान कक्ष के लिए vastu tips. वास्तु के अनुसार बच्चों के कमरे को नए घर की दक्षिण पश्चिम दिशा में डिजाइन करना चाहिए। बच्चों को दक्षिण या पूर्व की ओर सिर करके सोना चाहिए, क्योंकि इससे सौभाग्य और मन में शांति सुनिश्चित होती है। वास्तु का प्राचीन विज्ञान कहता है कि एक घर में एक ध्यान कक्ष होना चाहिए, जहां व्यक्ति आत्मनिरीक्षण कर सके और अपने आध्यात्मिक विकास के लिए उच्च शक्ति से जुड़ सके। अब जानते हैं घर में कमरों का आकार कैसा होना चाहिए। वास्तुशास्त्र घर के सभी कमरों की स्थिति के अतिरिक्त नियमों के साथ आता है। सुनिश्चित करें कि आपके घर के कमरे सीधी रेखा में हों और चौकोर या आयताकार आकार में हों। किसी भी गोलाकार फर्नीचर या कमरे का उपयोग करने से बचें, क्योंकि यह वास्तु के अनुसार उपयुक्त नहीं माना गया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूं।